सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल intraday guide को, बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए।
हे गाइस, स्वागत है आपका intraday guide पे। मैं हूं आपका दोस्त Shivansh bhasin. तो आज हम बात करेंगे कि अगर आपने मेरी बात सुनी होती तो आप पैसा कमा लेते, पर लेकिन अभी भी देर नहीं हुई है, क्योंकि मैंने जो कल एक वीडियो डाली थी निफ्टी के और बैंक निफ्टी के ऊपर चार्ट्स के बेसिस में, और जो मैंने आपको लेवल बताया था कि वो वो लेवल तक ज़रूर जाएगा, उसी लेवल को आज उसने टेस्ट करा और वही उसका लो बनाए। तो गाइज ये चार्ट्स हमें बता देता है कि वो लेवल कहाँ तक जा सकता है। अभी भी अगर आपने उसमें शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी नहीं ली होगी और मेरी वीडियो नहीं देखी होगी तो गाइज आप अभी भी पैसा कमा सकते हैं, क्योंकि वो लेवल तो उसने टेस्ट कर लिया है, पर नीचे के और लेवल्स हैं जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है मेरी तो उस वीडियो को देख लीजिए, उसमें आपको बहुत अच्छे से क्लियरिफाई हो जाएगा कि मैंने आपको क्या समझाया है और आप एक अच्छी अपॉर्चुनिटी ले पाएंगे। तो गाइज इसमें आपको मैं निफ्टी के बारे में बता रहा हूँ, बैंक निफ्टी के बारे में मैंने उसमें बिल्कुल बताया हुआ और वही बैंक निफ्टी बिल्कुल वैसा चल रहा है। जो रेंज मैंने बैंक निफ्टी में उस वीडियो में बताई है वो वीडियो मैंने यहाँ पर आई में डाला हुआ है, आप आई में जाके देख सकते हैं, वरना ये वीडियो खत्म होने के बाद आपको आखिरी में शो कर जाएगी। तो वो वीडियो में बैंक निफ्टी के बारे में पूरी डिटेल दे रखी है, उसको आप ध्यान से देख लीजिएगा। इसमें मैं आपको निफ्टी का आने वाला ट्रेंड बता रहा हूँ जो कल मार्केट में या आने वाले दो तीन दिन के अंदर आ सकता है। तो गाइस बढ़ते हैं चार्ट की तरफ। तो मैंने चार्ट ओपन करके रखा हुआ है निफ्टी का। ये मैंने जो ट्रेंड लाइंस बनाई हुई है ये मैंने कल की वीडियो में ही बनाई थी। अगर आप लोग ये मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं वरना अपने उस वीडियो को नहीं देखा तो एक बार उस वीडियो को देख लीजिएगा, तो आप समझ जाएंगे कि ये ट्रेंड लाइंस कैसे बनी है, मैंने कैसे बनाई है। मैं आपको एक थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ कि देख सकते हैं कि यहाँ पर इसने एक आली चार्ट मैंने ओपन करके रखा हुआ है, इसने एक बहुत अच्छा करेक्शन दिया था बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में। उसके बाद ये एक जोन में चला गया था जिसने इसमें लोअर टॉप लोअर बॉटम बनाया था। तो ये जो हम कहते हैं, ये जो स्ट्रक्चर बना है, ये स्ट्रक्चर को हम कहते हैं मेजर्ड मूव। ये एक पैटर्न होता है मेजर्ड मूव, जिसकी वजह से हम कहते हैं कि अगर डाउन साइड में इसमें ब्रेकआउट आता है तो हम कह सकते हैं कि इसका जो ब्रेकआउट होता है वो इस लाइन के बराबर होता है, जितना इसका डिस्टेंस होगा उतना ही वो ब्रेकआउट आता है। पर हमने देखा कि इसका जो करेक्ट, इसके ऊपर हमने अप मूव दी थी तो जो वो था वो ज़्यादा दिन सस्टेन नहीं करना था और वो सस्टेन नहीं करा। हमने देखा था कि यहाँ से उसने अप मूव दी है, नीचे आया, फिर ऊपर गया, उसने अपने हाई को नहीं तोड़ा और वहां से और नीचे आ गया। मतलब ये लोअर टॉप लोअर बॉटम की फॉर्मेशन को पूरा कर रहा है। अब मैं आपको ये ट्रेंड लाइन हटा के दिखाता हूँ। अगर मैं आपको इसमें बता दूं लोअर टॉप लोअर बॉटम की फॉर्मेशन कर रहा है, तो इसका जो लेवल होगा वो होगा ये लेवल जो इसका बॉटम था, यानी कि ten thousand four twenty five का लेवल। अब हम इससे तो क्लेरिफाई नहीं कर सकते, एक पैटर्न हमें नहीं बता सकता कि ये एक आ, सेल सिग्नल है और ये यहाँ लेवल तक जाएगा। हमें बहुत से पैटर्न्स, बहुत से इंडिकेटर्स के बेसिस में एक लेवल बनाना चाहिए और वो लेवल अगर सब में आ रहा है तो ही हम अपनी शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी बनाते हैं, तभी हम अपनी करते हैं। तो गाइज मैं इस ट्रेंड लाइन को हटा देता हूँ। अब मैं आपको एक दूसरी ट्रेंड लाइन बना के दिखाता हूँ जो एक नया पैटर्न बना है, वो भी मैंने कल उस वीडियो में बता दिया था। तो गाइज पहले मैं ट्रेंड लाइन चूज कर लेता हूँ, इसमें मैं आपको दिखाता हूँ। गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं इसने एक पैटर्न ऐसे बनाया है, ये वाला पैटर्न। तो गाइज ये वाला हम पैटर्न बना रहे हैं। आपको मैं ये फिबोनाची रिट्रेसमेंट का जो लेवल है, हमने देखा था कि यहाँ पर ये इकसठ परसेंट का जो फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल था यहाँ तक ही गया था एक सौ इकसठ का। मैं ये अभी फिबोनाची रिट्रेसमेंट हटा रहा हूँ, आपको और अच्छे से क्लेरिफाई हो जाएगा कि मैं आपको क्या समझाना चाहता हूँ। तो गाइज देख सकते हैं यहाँ से मैंने एक ट्रेंड लाइन बनाई है, फिर ट्रेंड लाइन नीचे आई है, फिर ट्रेंड लाइन ये ऊपर गया स्टॉक, फिर नीचे आया। तो गाइज ये नीचे गया, उसके बाद उसने ये जो इसका बेस था उस बेस को इसने होल्ड करा, इस बेस को टूटने नहीं चाहिए दिया। अगर इस बेस को टूटता तो हम कहते हैं कि आपके एक करेक्शन आ सकता है और ये एक पैटर्न नहीं बनता फिर कोई। गाइज आप देख सकते हैं कि इसने इस लेवल को होल्ड करके रखा और यहाँ से ऊपर गया। अब हम पहली बात करते हैं कि इसने अपने टॉप को भी काटा था। अगर आप लोग यहाँ पर पोजीशन बनाते टॉप जो इसने काटा था, तो ज्यादातर जो भी टॉप काटते हैं पर्टिकुलर इंडेक्स या स्टॉक, हम लोग सोचते हैं कि वहां से प्राइस ब्रेकआउट आ गया, अब हमें बाय की करनी चाहिए और वहां से स्टॉक एग्जैक्टली नीचे आ जाता है। तो गाइज ये होता क्योंकि है, क्योंकि जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं वो इस टॉप को काटते हैं कि हम जैसे जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं वो इसे बाय कर सके, और वहां से वो अपनी पोजीशंस काटते हैं जैसी हाई लेवल्स पे, हाई प्राइस पे प्राइस पे, तो वो पोजीशन नीचे गिर जाती है और हमें लॉस होता है। तो गाइज ऐसी ज्यादातर रिटेल इन्वेस्टर्स अपना प्रॉफिट बुक लॉस बुक करके घर चले जाते हैं। तो गाइज ये हमें ब्रेकआउट से फूल नहीं बनना चाहिए, इसलिए हमें पैटर्न को ऑब्जर्व करना चाहिए। तो गाइज ये इसने अपना ब्रेकआउट दिया इस लेवल के ऊपर जो इसने हाई बनाया था। उसके बाद मैं आपको pivot points हटा के दिखाता हूँ जिससे आपको और अच्छे से क्लेरिफाई हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर कि इसने जो अपना बनाया था, इसने अपने हाई को काटा, नीचे आ गया। इसने अपने लो को, जो ये इसका लो था उसको सपोर्ट दिया, उसको होल्ड दिया, वहां से हमने एक अपमूव देखी और अपमूव यहां तक आ गई। तो गाइस अब मैं आपको इसमें जो पैटर्न बन रहा है ये देख सकते हैं। मैं आपको यहाँ वापस दिखा देता हूँ। ये जो बना है ये यहाँ तक गया है, आप देख सकते हैं इसने अपने इस हाई को भी काटा और यहाँ तक चला गया। तो ये जो पैटर्न बनता है इसे हम कहते हैं साइफर पैटर्न। साइफर पैटर्न होता है बुलिश पैटर्न। अगर ये अपने इस वाले लो को होल्ड कर लेता है और ऊपर की तरफ बढ़ना शुरू करता है तो वो इस लेवल तक चले जाता है। अब हमें कैसे पता चलेगा ये कितनी ऊपर तक जाएगा, क्या लेवल है, उसके लिए हम बनाते हैं फिबोनाची रिट्रेसमेंट का लेवल यूज करते हैं। तो गाइज मैं आपको यहाँ पर फिबोनाची का एक लेवल बता के दिखा रहा हूँ जिससे आप समझ जाएंगे।
हम फिबोनाची को चूज करेंगे, यहाँ से हम फिर एक ट्रेंड लाइन बनाएंगे, हम एक फिबोनाची ड्रॉ करेंगे यहाँ से। ये जो आपको लाइन दिख रही है, ये जहां से इसने अपमूव शुरू करी थी उसमें हम एक ट्रेंड लाइन बनाएंगे ऊपर से नीचे। आप देख सकते हैं मैंने ऊपर से नीचे एक ट्रेंड लाइन बनाई है, ये थोड़ी नीचे बन गई है। तो ये मैंने एक अपनी फिबोनाची रिट्रेसमेंट का लेवल बनाया हुआ है और आप देख सकते हैं जो इसने अपना हाई बनाया है वो इसका हाई है एक सौ इकसठ पॉइंट आठ परसेंट का रिट्रेसमेंट लेवल। तो गाइज ये जो एक सौ इकसठ रिट्रेसमेंट लेवल है वो होता है हमारा फाइनल टारगेट। अगर ये होल्ड इस लेवल के लो को सस्टेन करके ऊपर चले जाता है तो हम बोलते हैं कि जो हमारा पहला टारगेट है वो एक सौ इकसठ रिट्रेसमेंट लेवल है और वहां से वो एक स्टॉक अपना पैटर्न कंप्लीट कर लेता है। अब वो बनाता है एक डाउनफॉल, तो वो अब आता था एक डाउनफॉल में। तो गाइज ये मैंने जो साइफर पैटर्न बनाया था यहाँ से वो नीचे आ गया और हमने देखा कि अब ये नीचे करेक्शन ले रहा है। तो गाइज ये जो करेक्शन ले रहा है, इस करेक्शन के लेने के बाद जो मैंने आपको कल इस वीडियो में बताया था जो हमारा टारगेट बनेगा वो हमारा जो फाइनल टारगेट होगा वो फाइनल टारगेट हमारा होगा, सॉरी गाइज ये मैंने फिबोनाची वापस बना दिया। हम ट्रेंड लाइन का वापस यूज करते हैं, उसके बेसिस में आपको मैं समझाता हूँ कि कैसे हमारा फाइनल टारगेट बनेगा। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ से मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी और ये नीचे लेवल आ गया। तो गाइज जो हमारा लो है, जहां से हमने एक स्टार्टिंग पॉइंट बनाया था, जहां से पैटर्न बनना शुरू हुआ था, वो इसका फाइनल टारगेट होता है जो बन के आ रहा है टेन थाउजेंड फोर थर्टी का। यानी कि जो मैंने आपको प्रीवियस पैटर्न में दिखाया था और इस पैटर्न में जो दिखाया, दोनों का जो एक टारगेट बनते हुए आ रहा है वो टेन थाउजेंड फोर थर्टी का ही बनते हुए आ रहा है, अराउंड टेन थाउजेंड फोर fifty का लेवल। तो गाइज मैंने आपको बताया था कि जो हमारा पहला टारगेट है वो पहला टारगेट होता है जो इसका लो होता है यहाँ तक जाता है। तो आप देख सकते हैं आज मार्केट में उसने इसी लो को रिस्पेक्ट करा और यही लो इसने बनाया। तो गाइज मैंने जो आपको कल इस वीडियो में बताया था मार्केट यहाँ तक जरूर जाएगा, निफ्टी यहाँ तक जरूर जाएगा। तो आज अगर आप लोगों ने वहां से शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी ली होती तो आप एक अच्छे खासे प्रॉफिट में रह जाते, आप सौ पॉइंट अर्न कर चुके होते हैं फ्यूचर्स के अंदर अगर आप कुछ भी बाय करते। तो गाइस ये हमारा फाइनल टारगेट जो था वो हमें अचीव हो गया है। अब जो हमारा दूसरा टारगेट है वो सीधा हमें लेकर जाता है टेन थाउजेंड फोर फिफ्टी के आसपास। तो गाइस मैं आपको एक बात पहले बता देना चाहता हूँ कि ये इसने लेवल को होल्ड करा है, इस लेवल के नीचे नहीं गया है। तो ये स्टॉक पर्टिकुलर जो इंडेक्स या पर्टिकुलर स्टॉक होते हैं वो यहाँ से भी बाउंस बैक दे देते हैं, रिवर्स हो जाते हैं और ऊपर के लेवल्स दिखा देते हैं। तो गाइस हमें मार्केट में ये देखना है कि अगर वो इस लेवल के नीचे चले जाता है और अगर हम बात करते हैं ये thirty eight point two retracement level जो हमें शो कर रहा है उसके नीचे चले जाता है जो कि ये टेन थाउजेंड फाइव फोर्टी का लेवल, तो गाइस वहां से हमें अपनी शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी बनानी है और जो हमारा टारगेट होगा वो टेन थाउजेंड फोर फिफ्टी का होगा, यानी सौ पॉइंट्स का हमें टारगेट मिलेगा। और जो हमें stop loss मेंटेन करना होगा वो हमें फिफ्टी परसेंट रिट्रेसमेंट लेवल यानी ten thousand five seventy five eighty का stop loss मेंटेन करके रखना पड़ेगा। तीस या चालीस पॉइंट का हमें stop loss मेंटेन करना है, सौ पॉइंट का हम टारगेट ले सकते हैं। तो गाइस यहाँ देख सकते हैं इसने एक डबल बॉटम बनाया था टेन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के अंदर। तो मैंने आपको कहा था कि ये टेन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के लेवल को होल्ड करेगा आज के मार्केट में और उसके ऊपर नहीं निकलेगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा कॉल्स ऑप्शन वहीं पर ही बने हैं, सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट कॉल में वहीं जुड़ा था, तो हम कह सकते हैं वो एक हर्डल बन चुका है। तो गाइज अब मैंने आपको जो लेवल बताया था वो लेवल हमें टारगेट अचीव हो गया है। अगर अब ये आपको कल मार्केट में टेन थाउजेंड फाइव फोर्टी के नीचे मिलता है और सस्टेन करता है, देखिए मैं आपको बता रहा हूँ ये एक इसका सपोर्ट का काम कर रहा है। तो गाइज यहाँ से ये मूव रिवर्स कर सकता है। तो जब भी मैं आपको बोलता हूँ कि ये टारगेट है, यहाँ से आपको बेचना है, यहाँ से आपको खरीदना है, उसका मतलब यह है कि उसे तोड़ने के बाद वो उसे होल्ड कर रहा है कि नहीं कर रहा है। गाइज ये आपको देखना बहुत जरूरी है। आप लोग अगर चार्ट्स के पैटर्न के बेसिस में, अगर आप ट्रेंड लाइन और उसके बेसिस में आप सोचते हैं कि ब्रेकआउट आ गया मैं बाय कर लेता हूँ और आप लॉस में चले जाते हैं, तो वो रीजन यही होता है कि वो उस पैटर्न को होल्ड नहीं कर पाता, उस लेवल को होल्ड नहीं करता। जब मैं आपको बोलता हूँ कि buy at this level, below is this level, तो उसका मतलब यह है उसे सस्टेन होना चाहिए, तभी हम कहेंगे कि वहां से एक फ्रेश अपॉर्चुनिटी हमें मिली है। तो गाइज ये मैंने आपको निफ्टी में बता दिया है कि अगर आपको मैंने दो पैटर्न समझा दिए, मेजर्ड मूव और फिर साइफर का, अब हमने आली चार्ट में बात करी है। गाइज ये आप देख सकते हैं मैंने ए डी एक्स का इंडिकेटर ऑन करके रखा था। मैंने आपको कल की वीडियो में भी बताया था, ये एक मोमेंटम या वॉलेटिलिटी लाइन होती है ब्लैक, और इसमें हम देख सकते हैं कि जैसे क्रॉस ओवर दिया, और मैंने आपको कहा था जो वॉलेटिलिटी लाइन होती है वो अगर पच्चीस के ऊपर चली जाएगी तो हम कह सकते हैं एक बियर जो है वो बहुत तेजी से हमें सस्टेन कर रहा है, मतलब ये मार्केट में मोमेंटम बहुत तेज है, वो भी डाउन साइड के अंदर। तो हम ज़्यादातर एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि ये हमें और ऊपर जाते हुए दिखेगा इंडेक्स। तो अगर ऊपर जाता है तो आपको शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी ही बनानी होगी इस पर्टिकुलर निफ्टी के अंदर। और आप देख सकते हैं जैसे वॉलेटिलिटी इंडेक्स वो जो लाइन है वो पच्चीस के ऊपर चली गई है, और हम देख रहे हैं जो एक हमें डाइवर डाइवर्जेंस देखने को मिल रहा है रेड और ग्रीन लाइन के ऊपर, तो हम कह सकते हैं एक बियर मार्केट ट्रेंड शुरू हो चुका है। जिस तरीके से नेगेटिव न्यूज़ेस आ रही हैं यू एस के अंदर और हमारी इंडिया के अंदर, वो पूरे फैक्टर्स इस मार्केट को नीचे लेकर जाएगी। और मैंने एक इलियट वेव की वीडियो बनाई हुई है जिसमें मैंने आपको निफ्टी के बारे में लॉन्ग टर्म में क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है वो वीडियो भी मैंने बताई हुई है। तो गाइज वो वीडियो भी इस आई के अंदर आपको शो कर जाएगी। वो वीडियो का अगर मैं आपको थंबनेल टाइप बताऊं तो उस वीडियो में यही है कि ट्रेडर्स और पोजिशनल इन्वेस्टर्स सावधान हो जाइए क्योंकि अब एक गिरावट आने वाली है। तो गाइज उस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आपने अपनी पोजीशंस बनानी है लॉन्ग टर्म के लिए। और अगर आप उसमें ऑप्शन स्ट्रैटेजीज में काम करेंगे तो अगर आपने सौ रुपए में भी उसे बाय करा होगा तो आने वाले टाइम में आपको वो पाँच सौ रुपए तक लेकर जा सकता है। तो गाइज वो आप उसे एक बार जरूर देखेंगे तो आपको मार्केट में काम करने के लिए बहुत आसानी हो जाएगी। गाइज मार्केट हमारे बिहेवियर से नहीं चलता है। हमें चार्ट्स में लग रहा है कि ये डाउन ट्रेंड शुरू हो गया, हम आपको बोल देते हैं कि सर इसे शॉर्ट करिए, इसे बाय करिए, पर गाइज वो हमारे मार्केट के हिसाब से नहीं चलता, वो ज्यादातर हमें फूल बनाते हुए चलता है। तो गाइज मैं भी कभी कभार यहाँ पर फंस जाता हूँ जब मैं देखता हूँ कि यहाँ से एक इसने रिवर्सल दिया और यहाँ से इसने ब्रेकआउट दिया, हम भी यहाँ पर बाय कर लेते हैं क्योंकि हमें पता है ये पैटर्न बन सकता है, पर हम तब भी बाय कर लेते हैं क्योंकि हमें पता है कि हमें पैसा कमाना है। तो गाइस पैसा कमाना सबको है पर हमें लॉस नहीं चाहिए। तो गाइस अब हमें वेट करना होता है कि कब हमारे लिए एक ऐसा पैटर्न बनते हुए आए कि अब हम बाय करें तो हमें लॉस जो हो वो कुछ पॉइंट्स का और जो टारगेट हो वो हमें मैक्सिमम पॉइंट्स के हो। तो गाइस मार्केट में अगर आप वेट करेंगे तो वो आपको बहुत बेस्ट अपॉर्चुनिटीज देंगे। तो यही मार्केट की ट्रेनिंग मैं आपके साथ लेकर आने वाला हूँ इस सैटरडे के अंदर। इस सैटरडे में मैं पहली वीडियो अपलोड करूंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि मैं आपको क्या क्या चीज़ें समझाने वाला हूं। आपको सिर्फ एक काम करना है, आपको पेन और पेपर नोट करना है और उसमें आपको सारी डिटेल्स मैं जो आपको बताऊंगा वो आप नोट करते रहिए। जो मैं आपको सिखाऊंगा मैं उसमें बताऊंगा कि आपको कहां से ये चीज़ें मिलेंगी, तो आप उसे रोज़ पढ़ते रहिएगा और आप मार्केट में एक सक्सेसफुल ट्रेडर बन सकते हैं। तो गाइज ये मत सोचिएगा कि मैंने आपको जो सिखाया आप उससे हमेशा प्रॉफिट में रहेंगे, आप हमेशा लॉस में भी जा सकते हैं, क्योंकि गाइज ऐसी बात नहीं है। मैं जब ट्रेड करता हूँ तो लॉस में मुझे भी होता है, मैं भी हर दिन कभी कभार लॉस करता ही रहता हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं लोगों को बताता हूँ तो मुझे ही प्रॉफिट होता होगा। तो गाइज ये हमें देखना पड़ेगा, कोई भी एक सक्सेसफुल इन्वेस्टर नहीं बन सकता। तो गाइज इसी के साथ मैं वीडियो को खत्म करता हूँ। वो दो वीडियो मेरी जरूर देख लीजिएगा जिसमें आपको बैंक निफ्टी निफ्टी के बारे में पूरी अपडेट मिल जाएगी और इलियट वेव के बारे में आप थोड़ा बहुत समझ जाएंगे कि वो क्या सजेस्ट कर रहा है लॉन्ग टर्म के लिए निफ्टी के लिए। तो गाइज उसमें मैं आपको एक खास ट्रिगर बता देता हूँ कि निफ्टी मिनिमम कहाँ तक जा सकता है। तो मिनिमम जो मैक्सिमम आपको बता देता हूँ सेवन थाउजेंड तक निफ्टी जा सकता है। तो गाइज आपको अगर यकीन नहीं हो रहा था वो इलियट वेव पैटर्न आपको पूरी श्योरिटी देता है कि वो सेवन थाउजेंड के लेवल तक जरूर जाएगा आने वाले पाँच साल के अंदर अंदर ही। तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा और आप अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न कर पाएंगे आने वाले टाइम के अंदर। तो इसी के साथ मैं वीडियो को खत्म करता हूँ। मिलता हूँ आपसे कल नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ऐसी यूजफुल इन्फॉर्मेशन अगर आपको स्टॉक मार्केट के बारे में रोज जानी होंगी। और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा जिससे मुझे मोटिवेशन मिले कि मैं आपके लिए रोज वीडियोस बनाते रहूँ। कमेंट सेक्शन में कोई भी डाउट हो तो मेरे से जरूर पूछिएगा।